नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल AK All-Rounder में। दोस्तों आज के इस वीडियो में फिर आप लोग के सामने reasoning का एक शानदार चैप्टर्स लेकर उपस्थित हुआ हूं। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग statement course of action यानी कि kathan karyawahi चैप्टर को डिस्कस करेंगे। अक्सर एग्जाम में यहाँ से एक से दो क्वेश्चंस लगातार पूछे जाते हैं, तो आज के इस वीडियो में आपको इस चैप्टर से रिलेटेड पांच क्वेश्चंस बताए जाएंगे, मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस होंगे। अगर आप इन पांचों क्वेश्चंस को ध्यान से देख लेते हैं और सभी कॉन्सेप्ट्स को ध्यान से अगर समझ लेते हैं तो आज के बाद इस टॉपिक से, इस चैप्टर से आपके एक भी क्वेश्चंस कभी भी कहीं रॉन्ग नहीं होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो के एंड तक बने रहेंगे और ध्यान से एक एक पॉइंट को समझने का प्रयास करेंगे। Statement course of action यानी कि कथन कार्यवाही। फ्रेंड्स आपको बता दें कि कथन में हमेशा एक समस्या होती है जो प्रायः राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक क्षेत्र से राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ग्रसित होती है। आपको बता दें कि समस्या का समाधान हमेशा प्रमुख यानी कि चीफ की हैसियत से करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, जिला स्तरीय समस्या के लिए यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल की समस्या के लिए डीएम यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, और राज्य स्तरीय समस्या के लिए यानी कि स्टेट लेवल की समस्या के लिए सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर, एवं राष्ट्र स्तरीय समस्या के लिए यानी कि नेशनल लेवल की समस्या के लिए पीएम यानी कि प्राइम मिनिस्टर के हैसियत से विचार करना चाहिए। फ्रेंड चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं कि आखिर समस्या के समाधान किन किन बातों पर निर्भर करता है। फर्स्ट आपको बता दें कि समस्या के जो समाधान है वह व्यवहारिक एवं तर्कसंगत होना चाहिए। नेक्स्ट, उसे लागू करने पर कोई दूसरी समस्या उत्पन्न नहीं हो रहा हो, यह भी आपको ध्यान में रखना होगा। इसके अलावा छोटी समस्या के लिए बड़ी समाधान तथा बड़ी समस्या के लिए छोटी समाधान न हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है समस्या के समाधान में भावनात्मक प्रदर्शन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, समस्या के समाधान में निजी सोच का कोई स्थान नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, समाधान हमेशा निष्पक्ष एवं स्वतंत्र होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चंस पे। फर्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। Statement में दिया हुआ है कि यह अफवाह फैली है कि प्रधानमंत्री के निवास स्थान पर एक शक्तिशाली विस्फोटक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं कार्यवाही पे। कार्यवाही में दिया हुआ है फर्स्ट में प्रधानमंत्री को तत्काल किसी सुरक्षित स्थान पर भेज दिया जाना चाहिए, यह सही है, ट्रू है। चलिए नेक्स्ट आते हैं सेकेंड कार्यवाही पे। सेकेंड कार्यवाही में दिया हुआ है कि प्रधानमंत्री आवास में खोजी कुत्तों के द्वारा यानी कि शेफर्ड डॉग के द्वारा बम को खोजा जाना चाहिए, यह भी सही है, ट्रू है, राइट है। चलिए नेक्स्ट आते हैं थर्ड कार्यवाही पे। थर्ड कार्यवाही में दिया हुआ है कि अफवाह कहाँ से उड़ी, इसका पता लगाना चाहिए, यह भी सही है। यानी कि तीनों कार्यवाही जो है वह सही है। यहाँ पे इस क्वेश्चंस में तीनों कार्यवाही जो है वह ट्रू है क्योंकि व्यवहारिक एवं तर्क संगत है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सेकेंड क्वेश्चंस की। सेकेंड क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे। Statement में दिया हुआ है कि किसी अज्ञात बीमारी यानी कि अननोन डिजीज के प्रकोप से एक शहर में अब तक दो सौ व्यक्ति मौत के शिकार हो गए हैं। कार्यवाही की अगर बात करें तो कार्यवाही में दिया हुआ है फर्स्ट में कि किस जीवाणु या विषाणु से यह बीमारी फैलता है उसका पता लगाना चाहिए। यह आपको बता दें कि यह ट्रू है। किस जीवाणु या विषाणु से यह बीमारी फैलता है उसका पता लगाना चाहिए, यह सही है। कार्यवाही फर्स्ट जो है वह ट्रू है, करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सेकंड कार्यवाही की। सेकंड कार्यवाही में दिया हुआ है कि सरकार को तुरंत मेडिकल टीम यानी कि दस्ता शहर में भेजना चाहिए। आपको बता दें कि यह भी Statement जो दिया हुआ है वह ट्रू है, करेक्ट है, व्यवहारिक एवं तर्कसंगत है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड कार्यवाही की। थर्ड कार्यवाही में दिया हुआ है कि एक शहर के लोगों को दूसरे शहर में स्थानांतरित करने का प्रबंध करना चाहिए। आपको बता दें कि यह जो कार्यवाही दिया हुआ है यह रॉन्ग है, यानी कि गलत है। आपके मन में एक प्रश्न उठ रहे होंगे और प्रश्न उठना स्वाभाविक है कि आखिर यह जो थर्ड कार्यवाही है यह रॉन्ग क्यों है। आपको बता दें कि उसे लागू करने पर थर्ड कार्यवाही जो है उसे लागू करने पर कोई दूसरी समस्या उत्पन्न नहीं हो, इसीलिए इसका ध्यान रखा जाना चाहिए और एक शहर के लोगों को दूसरे शहर में स्थानांतरित करने का प्रबंध नहीं करना चाहिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे Statement में दिया हुआ है कि एक राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति दिन प्रतिदिन बदतर होती जा रही है। कार्यवाही की अगर बात करें तो कार्यवाही में दिया हुआ है फर्स्ट में राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाना चाहिए। आपको बता दें कि यह जो कार्यवाही दिया हुआ है यह गलत है। क्यों गलत है? आपको बता दें कि छोटी समस्या के लिए बड़ी समाधान तथा बड़ी समस्या के लिए छोटी समाधान नहीं किया जाना चाहिए, यानी कि राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति दिन प्रतिदिन बदतर होती जा रही है तो इस एक राज्य में कानून व्यवस्था की स्थिति में सुधार करने का प्रयास करना चाहिए, न कि राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाना चाहिए। यानी कि कार्यवाही नंबर वन जो है वो आपका रॉन्ग है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सेकेंड कार्यवाही की। सेकेंड कार्यवाही में दिया हुआ है कि पूरे राज्य में पैरामिलिट्री फोर्स भर दिया जाना चाहिए। यह भी आपका जो कार्यवाही सेकेंड है वह भी आपका रॉन्ग है। फ्रेंड्स, आपके मन में यह प्रश्न उठ रहे होंगे कि आखिर सेकेंड कार्यवाही क्यों गलत है, तो आपको बता दें कि सेकेंड कार्यवाही इसलिए गलत है क्योंकि छोटी समस्या के लिए बड़ी समाधान नहीं होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं थर्ड कार्यवाही की। थर्ड कार्यवाही की अगर बात करें, प्रशासन को चुस्त बनाया जाना चाहिए, यह सही है, यानी कि तीसरा कार्यवाही जो है वह करेक्ट है, फर्स्ट और सेकंड कार्यवाही रॉन्ग है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे Statement में दिया हुआ है कि सार्वजनिक स्थलों पर फिल्मी अश्लील पोस्टर लगाने से बच्चों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। कार्यवाही की अगर बात करें तो फर्स्ट कार्यवाही में दिया हुआ है कि बच्चों के अभिभावकों के द्वारा सार्वजनिक तौर पर इसका विरोध करना चाहिए, यह ट्रू है, करेक्ट है, इसका विरोध होना चाहिए क्योंकि यह व्यवहारिक एवं तर्कसंगत है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। सेकेंड कार्यवाही में दिया हुआ है कि इस व्यवसाय से जुड़े लोगों को चेतावनी देना चाहिए कि वे ऐसा न करें। यह भी आपका करेक्ट है, ट्रू है, यह व्यवहारिक एवं तर्कसंगत है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट यानी कि थर्ड कार्यवाही में दिया हुआ है कि कम से कम स्कूल के दीवारों पर ऐसा पोस्टर लगाए जाने से रोका जाना चाहिए क्योंकि लगभग सभी बच्चे स्कूल जाते हैं। आपको बता दें कि जो थर्ड कार्यवाही दिया हुआ है यह रॉन्ग दिया हुआ है, क्योंकि समस्या के समाधान में निजी सोच का कोई स्थान नहीं होना चाहिए और समस्या के समाधान में भावनात्मक प्रदर्शन नहीं होना चाहिए, क्योंकि समस्या का समाधान हमेशा निष्पक्ष एवं स्वतंत्र होना चाहिए। आपको बता दें कि सार्वजनिक स्थल पर फिल्मी अश्लील पोस्टर लगाने से बच्चे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। सार्वजनिक स्थल दिया हुआ है, न कि सिर्फ स्कूल दिया हुआ है, यानी कि सिर्फ स्कूल के दीवार पर ऐसा पोस्टर लगाए जाने से रोका जाना चाहिए क्योंकि लगभग सभी बच्चे स्कूल जाते हैं। आपको बता दें कि बच्चे मंदिर भी जाते हैं, बच्चे पार्क भी जाते हैं, बच्चे प्लेग्राउंड भी जाते हैं, वहाँ भी अश्लील पोस्टर लगाने से बच्चे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आपके स्क्रीन पे Statement में दिया हुआ है कि एक्स राज्य के जन स्वास्थ्य विभाग यानी कि पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट के रिपोर्ट के अनुसार नगर पालिका के द्वारा दूषित जल की आपूर्ति पूरे राज्य में फैली ये बीमारी का मुख्य कारण है। कार्यवाही की अगर बात करें तो फर्स्ट कार्यवाही में दिया हुआ है कि राज्य सरकार को जल प्रदाय विभाग के प्रमुख सहित सभी स्टाफ को तुरंत बदल देना चाहिए। आपको बता दें कि फर्स्ट कार्यवाही जो दिया हुआ है यह रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है यह भी आपको जानना जरूरी है। फ्रेंड्स आपको बता दें कि छोटी समस्या के लिए बड़ी कार्रवाई नहीं होना चाहिए, यानी कि कार्रवाई नंबर वन जो है वह रॉन्ग है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं सेकेंड कार्रवाई की। सेकेंड कार्रवाई में दिया हुआ है कि राज्य सरकार को निवासियों को तुरंत जल संशोधक प्रदान करना चाहिए। आपको बता दें कि यह भी कार्रवाई जो दिया हुआ है वह रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? क्योंकि समस्या के समाधान में भावनात्मक प्रदर्शन नहीं होना चाहिए। समस्या के समाधान में निजी सोच का कोई स्थान नहीं होना चाहिए, यानी कि कार्रवाई वन और कार्रवाई टू दोनों रॉन्ग है। तो फ्रेंड्स हमें उम्मीद है कि आपको statement course of action यानी कि कथन कार्यवाही के पांचों एग्जाम्पल्स आपको समझ में आ गए होंगे। और आज के बाद statement course of action यानी कि कथन कार्यवाही के कोई भी क्वेश्चंस कभी भी कहीं नजर आए मात्र दो सेकंड के अंदर रौंदते हुए आगे बढ़ेंगे। जो आज आपको बताए गए हैं समस्या के समाधान कि आखिर किन किन बातों पर निर्भर करता है, बस आपको उतना ध्यान रखना है और दो सेकंड के अंदर किसी भी क्वेश्चंस को नेस्तानाबूद करना है। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।